दोस्तों जय हिंद, मैं अजमत अंसारी, ANSARI INSTITUTE की तरफ से आप सभी का पुनः अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, हम नियमित रूप से कैरियर काउंसलिंग और कैरियर इंफॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। उसी सिलसिले में आज एक नया वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं। यह वीडियो खास तौर से उन छात्रों के लिए है जो छात्र आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं। मैं आपको सूचित कर दूं कि पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा जो आईटीआई कोर्स कराया जाता है उसका नोटिफिकेशन पब्लिश हो चुका है 2023 के लिए। मैं आईटीआई के बारे में आपको कुछ सूचनाएं दे दूं कि आजकल आईटीआई के मार्फत से रेलवे में अप्रेंटिसशिप के लिए लोगों की भर्ती होती है। इसके अलावा सरकार की बहुत सारी संस्थाएं हैं जहां पे जो छात्र आईटीआई किए रहते हैं उनको अप्रेंटिसशिप कराया जाता है। उसके बाद उनके नौकरी करने की जो भी ज़रूरतें हैं पूरी होती हैं और उनकी योग्यता इस लायक रहती है कि वह नौकरी के लिए अप्लाई कर सके। तो मैं बता दूं कि आईटीआई करने के लिए आप या तो आठवीं कक्षा पास हों और कुछ कोर्सेस हैं जिसमें दसवीं कक्षा पास होना पड़ेगा। तो विस्तार पूर्वक मैं कभी और वीडियो बनाऊंगा जिसमें अलग-अलग ट्रेड के बारे में बताऊंगा। आज मैं संक्षिप्त रूप से आपको कुछ जानकारी दे रहा हूं ताकि आपको आईटीआई के बारे में जो मिनिमम जानकारी प्राप्त हो सके। मैं आपको बता दूं कि पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा यह विज्ञापन निकाला जा चुका है, एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला जा चुका है, लेकिन जो छात्र इस साल माध्यमिक का एग्जाम दे रहे हैं या दसवीं कक्षा का एग्जाम किसी भी बोर्ड से दे रहे हैं उनके लिए वो लोग एक अलग नोटिफिकेशन निकालेंगे। फिलहाल जो जानकारी है मैं आपको बता दूं कि देखिए, जो पश्चिम बंगाल में आईटीआई का जो कोर्स कराती है, जो संस्था इसका रेगुलेटरी बॉडी है, जो नियंत्रक है या जिसके मार्फत से ये कोर्सेस होते हैं, जिनके अधीन ये कोर्स होते हैं, वो West Bengal State Council for the Vocational Training है। यही संस्था आईटीआई के रेगुलेशन या उसके नियमन का काम करती है। मैं और आपको कुछ जानकारी दे दूं कि यह जो नोटिफिकेशन पब्लिश हो चुका है और इनका एक वेबसाइट है, आप डिटेल में जो भी इंफॉर्मेशन देना देख, देखना चाहते हैं, इनका W W dot S C V T W B dot in इस वेबसाइट को देख लीजिए। यहाँ पे तमाम इंफॉर्मेशन विस्तार पूर्वक दिया हुआ है और जो भी मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ इन्हीं के वेबसाइट के माध्यम से, इनके ब्रोशर के माध्यम से जो जानकारी दी गई है उसी के आधार पर दे रहा हूँ। अगर मुझे बोलने में, समझाने में या किसी चीज़ को इंटरप्रेट करने में किसी तरह की कोई त्रुटि होती है तो इनके वेबसाइट में जो जानकारी दी गई है वही मान्य है। तो मैं आपको बता दूं कुछ मूल जानकारियां जो आपको जानना ज़रूरी है। हालांकि यह इनका जो ब्रोशर बहुत लंबा चौड़ा है, इतना बड़ा लंबा वीडियो बनाना संभव फिलहाल नहीं हो पाएगा। कभी मैं बाद में अलग-अलग ट्रेड के लिए पूरी जानकारी आपको दूंगा, लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि अगर जो छात्र आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए क्या कहा गया है कि वह पश्चिम बंगाल के किसी भी स्कूल से पढ़े होने चाहिए, अर्थात कैंडिडेट हुआ pass requisite entry qualification from any school located within the state of West Bengal. अर्थात यहाँ पे जो इनके ब्रोशर में जो इंफॉर्मेशन दिया गया है उसके मार्फत से बताया गया है कि जो भी छात्र आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं वह पश्चिम बंगाल के किसी स्कूल से पढ़े लिखे होने चाहिए, जैसा कि इनके ब्रोशर में लिखा गया। इसके अलावा जो जानकारी है, ढेर सारी जानकारी है, मैं कुछ खास खास बातें आपको सिर्फ बता दे रहा हूं कि देखिए एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। जो छात्र, इनका जो पूरा जो कोर्स है दो हिस्से में बटा हुआ है, एक एम ग्रुप ट्रेड और एक E group trade. M group trade जो है, आपको बता दूं, एम ग्रुप के लिए क्या पास माध्यमिक और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, अर्थात अगर आईटीआई में जो एम ग्रुप का जो आप ट्रेड करना चाहते हैं उसके लिए आपको माध्यमिक पास होना पड़ेगा, और ई ग्रुप के ट्रेड के लिए आपको एट पास होना पड़ेगा किसी भी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से। इसके अलावा और ढेर सारी जानकारियां हैं, जो भी जानकारी है यहाँ पर आप इस ब्रोशर में दिया गया हो उसके मुताबिक मैं बता रहा हूँ कि आपका इसमें जो मेरिट बनेगा या मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा एडमिशन के लिए, वह आप जो माध्यमिक में या क्लास एट में जो मार्क्स पाए हैं उसी के आधार पर आपका मेरिट एडमिशन के लिए तैयार होगा। किसी भी तरह का कोई सेपरेट एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा, साफ साफ लिखा हुआ है, इसका कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा। तो आप इस बात को ख्याल रखें कि बच्चों का सिलेक्शन माध्यमिक में जो मा, आप मार्क्स पाए हैं या क्लास टेन में जो मार्क्स पाए हैं उनके आधार पर होगा। ठीक ई ग्रुप के बारे में भी यही बात कहा गया है कि जो भी मार्क्स आपने क्लास एट में पाया है उसी के आधार पर होगा। इसके अलावा जो जानकारी है, कुछ डिटेल जानकारी है, उन तमाम जानकारी को अगर मैं दूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप इनके वेबसाइट में तमाम जानकारी को देख सकते हैं।
और जो भी जानकारी आपके सामने मैं आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ, आप देखते जाइए। जो मुख्य मुख्य जानकारियाँ हैं मैं आपको दे दूँ। और एक और बात है कि आपकी उम्र, इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपकी उम्र चौदह साल होनी चाहिए। चौदह साल एक खास स्पेसिफिक डेट दिया गया है, उस पार्टिकुलर डेट में आपकी उम्र चौदह साल होनी चाहिए। यहाँ पे कुछ इनका सीट का अलॉटमेंट या रिजर्वेशन कैसे है ये दिया गया है। पूरे आईटीआई में तीस परसेंट जो सीट है महिलाओं और लड़कियों के लिए सुरक्षित है। बाईस परसेंट शेड्यूल कास्ट के लिए, सिक्स परसेंट शेड्यूल ट्राइब के लिए, सेवन परसेंट ओबीसी के लिए और फोर परसेंट जो फिजिकली चैलेंज लोग हैं उनके लिए है। तो इन बातों को आप ध्यान में देख लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे कुछ मेजर आईटीआई का नाम दिया गया है, इसके बारे में कुछ जानकारी दी गई है, उसको भी आप दिमाग में रखिएगा। और इसके अलावा जो जानकारियाँ हैं मैं आपको बताते जा रहा हूँ, आप देख लीजिए कि वह जानकारी आपके काम की जानकारी है। और फीस स्ट्रक्चर मैं बता दे रहा हूँ, उनका फीस बहुत ही नॉमिनल फीस है। देखिए मैं आपको बता दूं, जो ये जो फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया गया है, सरकारी आईटीआई का फीस दिया गया है। इसके अलावा जो कुछ आईटीआई जो पीपीपी मॉडल पे चलते हैं, तो देखिए इसका जो फर्स्ट सिक्स मंथ का फीस तीस रुपये पर महीना फीस लिया जाता है। और यहाँ पे एक आईएमसी स्पॉन्सर्ड जो कोटा है उसके तहत जो फीस लिया जाता है उनके लिए एज मेंशन गवर्नमेंट के ऑर्डर में जो बताया जाएगा उसके हिसाब से फीस होगा। और इनका वन टाइम एडमिशन फ़ी एक सौ रुपया है, रजिस्ट्रेशन फ़ी तीस रुपया है। और कन्याश्री के तहत जो लोग बच्चे आ रहे हैं उनका रजिस्ट्रेशन फ़ी सिर्फ पंद्रह रुपये है। इसके अलावा एक कौशन मनी लिया जाएगा सौ रुपये। तो फीस बहुत ज़्यादा नहीं है, अर्थात जो छात्र आर्थिक तौर पे कमज़ोर भी हैं वह भी चाहें तो इन कोर्सेस में एडमिशन ले सकते हैं। तो यह मिनिमम जानकारी मैंने आपको दिया है। इसके अलावा इनका एक डेट जो बताया गया है कि कब से कब तक फॉर्म फिलअप चलेगा। देखिए फॉर्म फिलअप एक मार्च से शुरू हो चुका है, लास्ट डेट इकतीस मई दिया गया है और तमाम जानकारियाँ इनके वेबसाइट पर दे दिया जाएगा। इसके अलावा अलग-अलग आईटीआई में कौन-कौन से ट्रेड हैं उसका एक लंबा लिस्ट है। अगर मैं पूरा वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और तब तक के लिए मैं इतनी जानकारी आपको दिया हूं। और अगर किसी और जानकारी की आपकी ज़रूरत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और हम कोशिश करेंगे आप तक पहुंचने की। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और ख़ास तौर से उन छात्रों के लिए जिनके पास माध्यमिक की क्वालिफिकेशन नहीं है और वो आईटीआई करना चाहते हैं, तो मैं उन छात्रों को बोलूँगा आप NIOS के थ्रू मैथ्स और साइंस के साथ अगर क्लास टेन करते हैं तो आप आईटीआई के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो तमाम छात्र जिनके पास क्लास टेन का क्वालिफिकेशन नहीं है उनके लिए भी विकल्प है। और आईटीआई करने के बाद आपको फर्दर स्टडीज़ के भी विकल्प खुले हुए हैं। उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है। धन्यवाद, नमस्कार।